जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है बहादुर लोधी और आप लोग देखना शुरू कर चुके हैं Free Education यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम स्टैटिक gk का एक ट्रेंडिंग टॉपिक डिस्कस करेंगे, जहां से हर एग्जाम में क्वेश्चन भर भर के पूछे जाते हैं प्रसिद्ध खिलाड़ियों के उपनाम। और दोस्तों प्रसिद्ध खिलाड़ियों के उपनाम को तो हम डिस्कस करेंगे ही, साथ में हम ये भी डिस्कस करेंगे कि वो खिलाड़ी किस खेल से संबंधित है और किस राज्य से बिलोंग करता है। और यदि किसी खिलाड़ी के बारे में कोई मोस्ट इम्पोर्टेंट फैक्ट है जो कि एग्जाम में पूछा ही जाता है तो उस फैक्ट को भी हम डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों बिना किसी देरी की शुरुआत कर लेते हैं नंबर फर्स्ट क्वेश्चन से। और नंबर फर्स्ट क्वेश्चन है, हॉकी का जादूगर किसे कहा जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आप लोगों को क्या करना है कि हर क्वेश्चन का आंसर लगाना है। यदि आपको आंसर लगाने में थोड़ा सा समय ज़्यादा लग रहा है तो कोई बात नहीं, वीडियो को पॉज कर लीजिए और वीडियो के लास्ट में अपना स्कोर भी शेयर कीजिए कि आपने कितने क्वेश्चन का सही आंसर दिया। तो इस प्रकार से आप अपना खुद का आकलन भी कर सकते हैं कि आप कितने पानी में हैं, आप gk कितना जानते हैं। तो हॉकी का जादूगर कहा जाता है मेजर ध्यानचंद को। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। हम सारे इंपॉर्टेंट फैक्टों को डिस्कस कर लेते हैं। मेजर ध्यानचंद के जन्म दिवस के उपलक्ष्य पर हम 29 अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस मनाते हैं। इनका जन्म हुआ था 29 अगस्त 1905 को और इलाहाबाद उत्तर प्रदेश में इनका जन्म हुआ था। ठीक है, तो इनको हॉकी का जादूगर तो कहा ही जाता है। इनके अन्य नाम हैं, इनको दी विजार्ड के नाम से भी जाना जाता है और इनको हॉकी विजार्ड के नाम से, नाम से भी जाना जाता है। और ध्यानचंद नेशनल हॉकी स्टेडियम कहाँ पर स्थित है? नई दिल्ली के अंदर। तो ये सारी बातें आप याद रखेंगे। नंबर सेकंड क्वेश्चन है, हरियाणा हरिकेन के नाम से किस खिलाड़ी को जाना जाता है? तो हरियाणा हरिकेन कहा जाता है कपिल देव के लिए। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। और दोस्तों हम बात करें कि उन्नीस सौ तिरासी में जो भारत पहली बार क्रिकेट वर्ल्ड कप जीता, तो ये किसकी कप्तानी में जीता? कपिल देव की ही कप्तानी में जीता। ध्यान रखना, पहली बार वर्ल्ड कप हम कब जीते थे? उन्नीस सौ तिरासी में कपिल देव की कप्तानी में। और कपिल देव की ऑटोबायोग्राफी का नाम पूछा जाए तो कहना स्ट्रेट फ्रॉम the heart, यानी कि सीधे दिल से इनकी ऑटोबायोग्राफी का नाम है। इनकी एक फेमस बुक भी है क्रिकेट माई स्टाइल। ठीक है, और ये कहाँ से बिलोंग करते हैं? तो इनका जन्म हुआ था हरियाणा के चंडीगढ़ में। ओके, नंबर थर्ड क्वेश्चन की बात करें, किस भारतीय क्रिकेटर को कैप्टन कूल के नाम से जाना जाता है? तो कैप्टन कूल कहा जाता है एम एस धोनी, यानी कि महेंद्र सिंह धोनी के लिए। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, और इनका एक और निकनेम है, इनको लोग प्यार से माही बुलाते हैं। ठीक है, और ये कहाँ से बिलोंग करते हैं? तो झारखंड के रांची से ये बिलोंग करते हैं। और दूसरी बार भारत वर्ल्ड कप कब जीता? 2011 में। अब तक हम दो ही बार वर्ल्ड कप जीते जीते हैं। ठीक है, एक कपिल देव की कप्तानी में जीते थे उन्नीस में। और दूसरी बार हम वर्ल्ड कप कब जीते हैं? तो महेंद्र सिंह धोनी की कप्तानी में, और कब? 2011 में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, मास्टर ब्लास्टर और बॉम्बे बॉम्बर किस भारतीय खिलाड़ी का उपनाम है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों सचिन तेंदुलकर को कहा जाता है मास्टर ब्लास्टर। ओके, हम डिटेल की बात करें तो सचिन तेंदुलकर को मास्टर ब्लास्टर तो कहा ही जाता है, सभी लोगों को पता होगा, लेकिन इनको दी लिटिल चैंपियन भी कहा जाता है, क्रिकेट का भगवान भी इनको कहा जाता है और मैराथन मैन भी कहा जाता है। इनकी ऑटोबायोग्राफी का नाम है प्लेइंग it my way. और इनको कौन-कौन से पुरस्कार अभी तक प्राप्त हुए हैं ये भी आपको पता रहना ज़रूरी है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। उन्नीस सौ संतानवे अंठानवे में इनको राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार दिया गया था, उन्नीस सौ चौरानवे में अर्जुन पुरस्कार दिया गया था, निन्यानवे में पद्मश्री दिया गया था, 2001 में महाराष्ट्र भूषण अवार्ड दिया गया था और 2008 में पद्म विभूषण दिया गया था। और इनको भारत रत्न कब दिया गया, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो सचिन तेंदुलकर को भारत रत्न दिया गया 2014 में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है लिटिल मास्टर। हमने मास्टर ब्लास्टर पढ़ लिया, सचिन तेंदुलकर को कहा जाता है। लिटिल मास्टर किसको कहा जाता है? सुनील गावस्कर को कहा जाता है little master. D option correct हो जाएगा, ठीक है। क्रिकेट से ही इनका संबंध है, आपको पता होगा। और किस राज्य से ये बिलोंग करते हैं? तो ये महाराष्ट्र राज्य से बिलोंग करते हैं। और इनकी बायोग्राफी का नाम पूछा जाता है, ठीक है। तो इनकी बायोग्राफी का नाम क्या है? सन्नी डे, ठीक है, सन्नी डे इनकी बायोग्राफी का नाम है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, दी लाइटनिंग किड के उपनाम से किस खिलाड़ी को जाना जाता है? तो दी लाइटनिंग किड किसको कहा जाता है? विश्वनाथ आनंद को कहा जाता है। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों विश्वनाथ आनंद का दूसरा नाम, इनको टाइगर ऑफ मद्रास भी कहा जाता है। और विश्वनाथ आनंद जो हैं ये प्रसिद्ध शतरंज खिलाड़ी हैं और तमिलनाडु राज्य से इनका संबंध है। और दोस्तों याद रखना मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट को कि 1988 में भारत के पहले ग्रैंड मास्टर कौन बने? तो विश्वनाथ आनंद बने। और वर्ष 2000 में फीडे फीडे विश्व शतरंज चैंपियनशिप जीतने वाले पहले भारतीय बने और इन्होंने 5 बार विश्व शतरंज चैंपियनशिप जीती है, ठीक है। कब कब? 2000 में, 2007 में, 2008 में, 2010 में और 2012 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उड़नपरी के उपनाम से कौन महिला एथलीट प्रसिद्ध हैं? उड़नपरी किसका उपनाम है? पीटी उषा का। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों पीटी उषा का एक उड़नपरी उपनाम तो है ही, इनको पाउली एक्सप्रेस के नाम से भी जाना जाता है और इनको queen of Indian track and field, ठीक है, ये भी कहा जाता है। और इनको उड़न परी भी कहा जाता है। और दोस्तों ये कहाँ से बिलोंग करती हैं? तो ग्राम पौली और राज्य केरला से बिलोंग करती हैं, ठीक है। इनके गांव के नाम पर ही इनका नाम पड़ा पौली एक्सप्रेस, ठीक है। और इनकी आत्मकथा का नाम क्या है? गोल्डन गर्ल इनकी आत्मकथा का नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भाला फेंक खिलाड़ी नीरज चोपड़ा को किस उपनाम से जाना जाता है? तो नीरज चोपड़ा को क्या कहा जाता है? गोल्डन बॉय कहा जाता है। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, गोल्डन बॉय इनको कहा जाता है। और हम बात करें कि इनका दूसरा उपनाम क्या है, इनको गोल्डन बॉय तो कहा जाता है, एक इनका उपनाम सरपंच भी है, ठीक है। ये पूछा जा सकता है सरपंच किस खिलाड़ी का उपनाम है, तो नीरज चोपड़ा को ही कहा जाता है। थोड़ा सा अजीब है लेकिन याद रखना। नीरज चोपड़ा ने टोक्यो ओलंपिक 2020 में सत्तासी दशमलव पाँच आठ मीटर का भाला फेंक कर गोल्ड मेडल दिलाया और ये इतिहास रचा नीरज चोपड़ा ने, ठीक है। तो टोक्यो ओलंपिक चार साल में होते हैं, ठीक है। तो आगामी चार सालों तक ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में लगातार रिपीट होता रहेगा। और नीरज चोपड़ा हरियाणा के पानीपत से बिलोंग करते हैं, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, यदि आप इसी प्रकार से डिटेल में साइंस को पढ़ना चाहते हैं, टॉपिक वाइज साइंस को पढ़ना चाहते हैं और Current Affairs को पढ़ना चाहते हैं, तो अभी अभी हमारी दो ई बुक लॉन्च हुई हैं, एक General Science की और एक Current Affairs की। देखिए स्टैटिक gk की जो ई बुक है ये बहुत ही जल्दी लॉन्च होने वाली है। बस हम ये चाहते हैं कि बेस्ट क्वालिटी का कंटेंट आप लोगों के लिए ला सकें, ठीक है, इसलिए वर्क उस पर कंटिन्यू चल रहा है। और इसी प्रकार से जिस प्रकार से साइंस और Current Affairs की बेस्ट ई बुक आप लोगों के लिए लाई गई हैं, इससे भी बेस्ट स्टैटिक gk की ई बुक लाई गई लाई जाएगी, ये मेरी गारंटी है। तो अभी यदि आपने ये दोनों ई बुक परचेस नहीं करी हैं तो इनको परचेस कीजिए और मैं गारंटी से बोल सकता हूं कि ये ई बुक आपको सिलेक्शन दिलाने में काफ़ी मददगार साबित होंगी। नेक्स्ट वन की हम बात कर लेते हैं, तो मिस कोर्ट के उपनाम से किस भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी को जाना जाता है? मिस कोर्ट किसका उपनाम है? तो साइना नेहवाल का उपनाम है, ठीक है। और ये किस राज्य से बिलोंग करती हैं? हरियाणा राज्य से बिलोंग करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इसी क्रम में, मिस मलिका के उपनाम से किस भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी को जाना जाता है? देखिए मिस कोर्ट साइना नेहवाल को कहा जाता है, हम पढ़ चुके हैं। और मिस मलिका किसके लिए कहा जाता है? पीवी सिंधु के लिए कहा जाता है, ठीक है। बैडमिंटन खिलाड़ी हैं और किस राज्य से ये बिलोंग करती हैं? तो आंध्र प्रदेश राज्य से बिलोंग करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमा दास का उपनाम क्या है? हिमा दास इनको कहा जाता है ढींग एक्सप्रेस, ठीक है। और कहाँ से बिलोंग करती हैं? तो असम राज्य के। और इनके गांव का नाम क्या है? ढींग इनके गांव का नाम है और इनके गांव के नाम पर ही इनका नाम पड़ा है ढींग एक्सप्रेस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुपर मॉम और मैग्निफिसेंट मैरी किस खिलाड़ी के उपनाम है? तो सुपर मॉम और दूसरा मैग्निफिसेंट मैरी, ये दोनों उपनाम हैं मैरी कॉम के। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। मैरी कॉम की हम बात कर लेते हैं तो जो मैरी कॉम है ये भारतीय मुक्केबाज हैं, ठीक है। और ये कहाँ से बिलोंग करती हैं? तो ये मणिपुर राज्य से बिलोंग करती हैं, ठीक है। और इन्होंने महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप में अब तक सबसे ज़्यादा बार आठ बार गोल्ड मेडल जीता है। याद रखना एमसी मैरी कॉम का नाम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्लाइंग फिश किस खिलाड़ी का उपनाम है? तो फ्लाइंग फिश कहा जाता है माइकल फेल्प्स के लिए। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। और माइकल फेल्प्स अमेरिका के प्रसिद्ध तैराक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टर्बनेटर के नाम से कौन जाने जाते हैं? आंसर लगाइए फटाफट से कमेंट सेक्शन में, और स्कोर भी तो शेयर करना है कि आप कितने नंबर ला पा रहे हैं इस टेस्ट में। तो टर्बनेटर कहा जाता है हरभजन सिंह के लिए, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। और इनको लोग प्यार से भज्जी भी कहते हैं। और ये किस राज्य से बिलोंग करते हैं? पंजाब राज्य से ये बिलोंग करते हैं। सभी क्वेश्चन पर मैंने फोटो भी लगाई है जिससे कि आपको जल्दी याद हो जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रावलपिंडी एक्सप्रेस किस खिलाड़ी का उपनाम है? तो रावलपिंडी एक्सप्रेस कहा जाता है शोएब अख्तर के लिए, ठीक है। और शोएब अख्तर कौन है? ये पाकिस्तानी क्रिकेटर हैं। इनका जन्म पाकिस्तान के रावलपिंडी में हुआ था और ये अपनी तेज गेंदबाजी के लिए काफ़ी प्रसिद्ध थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डांसिंग एम्पायर के नाम से कौन जाना जाता है? डांसिंग एम्पायर यानी कि जब ये एम्पायरिंग कर रहे हो तो ऐसा लगता है कि ये डांस कर रहे हैं, ठीक है। आउट हो जा रहा है, यदि ये बता रहे हैं कि आउट हो गया तो इस टाइप से जैसे ये डांस कर रहे हो, ठीक है। तो डांसिंग एम्पायर कहा जाता है बिली बाउडन के लिए, ठीक है। और बिली, बिली बाउडन की हम बात करें तो ये किस देश के हैं? ये न्यूजीलैंड देश के हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिल्खा सिंह को किस उपनाम से जाना जाता है? तो मिल्खा सिंह को दी फ्लाइंग सिख के उपनाम से जाना जाता है, ठीक है। और हम डिटेल की बात करें क्योंकि मिल्खा सिंह से एक क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है, तो मिल्खा सिंह आज तक भारत के सबसे प्रसिद्ध और सम्मानित धावक थे। उन्नीस सौ अंठावन के एशियाई खेलों में और राष्ट्रमंडल खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय थे। इनके जीवन पर एक मूवी बन चुकी है। मूवी का नाम क्या है? भाग मिल्खा भाग। ये 2013 में बनी थी और इस फिल्म के डायरेक्टर पूछे जाते हैं एग्जाम में ओम प्रकाश मेहरा थे। और इनका जन्म हुआ था गोविंदपुरा पंजाब में, जो कि वर्तमान में पाकिस्तान में स्थित है, और जून 2021 में इनका निधन हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्लेड रनर के नाम से किसे जाना जाता है? तो ब्लेड रनर, ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। इनका नाम क्या है? ऑस्कार पिस्टोरियस इनका नाम है। और देखिए दोस्तों, ये दक्षिण अफ्रीका के एथलीट हैं। कहाँ के एथलीट हैं? दक्षिण अफ्रीका के एथलीट हैं। और ये पहले ऐसे खिलाड़ी हैं जिन्होंने कृत्रिम अंगों की सहायता से, देख पा रहे हैं आप, इनके पास में पैर नहीं है तो इन्होंने कृत्रिम अंगों से दौड़ते हुए ओलंपिक खेलों में हिस्सा लिया था। ये पहले ऐसे खिलाड़ी हैं तो इनके पास में पैर नहीं है लेकिन ओलंपिक में दौड़ रहे हैं। ये हौसला, ये बुलंद हौसला इनके अंदर था। हमारे पास सब कुछ है, सुविधाएं हैं, इंडिया का बेस्ट से बेस्ट एडुकेटर आपको पढ़ा रहा है, वो भी फ्री में आपको पढ़ा रहा है, फ्री में आपको पीडीएफ उपलब्ध करवा रहा है, तब भी आप उतने तन मन धन से नहीं पढ़ रहे हैं। आप पढ़िए, इस टाइप से आपको मोटिवेशन मिलेगा। इनके पास में पैर नहीं है फिर भी ये ओलंपिक में दौड़ने के लिए जा रहे हैं। इनके बुलंद इरादों को बहादुर सर का सलाम है। और आपसे भी कहूँगा कि आप भी अपने पूरा मन लगाकर स्टडी कीजिए और अपने मम्मी पापा के सपनों को पूरा कीजिए। बंगाल टाइगर के नाम से कौन खिलाड़ी प्रसिद्ध हैं? तो बंगाल टाइगर सौरभ गांगुली को कहा जाता है, ठीक है। और इनका उपनाम दूसरा क्या है? तो इनको लोग दादा के उपनाम से भी जानते हैं और इनको प्रिंस, प्रिंस ऑफ कोलकाता भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? तो इनको प्रिंस ऑफ कोलकाता भी कहा जाता है। और ये कहाँ से बिलोंग करते हैं? प्रिंस ऑफ कोलकाता कहा जाता है तो ये कोलकाता से ही बिलोंग करते होंगे। और ये पूर्व क्रिकेटर हैं, ठीक है। और अच्छा, अभी करंट का क्वेश्चन है, ये बीसीसीआई के चेयरमैन भी रह चुके हैं। कौन से नंबर के? तो ये पैंतीसवें नंबर के चेयरमैन थे। अभी आपको कमेंट करके बताना है कि वर्तमान में बीसीसीआई के चेयरमैन कौन हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नफसगढ़ का नवाब किस भारतीय क्रिकेटर का उपनाम है? तो नफसगढ़ का नवाब नवाब कहा जाता है वीरेंद्र सहवाग के लिए, ठीक है। और इनका दूसरा नाम क्या है? तो इनको मुल्तान का सुल्तान भी कहा जाता है, Zen master of modern cricket भी इनको कहा जाता है। वीरेंद्र सहवाग ने 2004 में पाकिस्तान की धरती मुल्तान में तेरह शतक लगाया, ठीक है। और टेस्ट क्रिकेट में तेरह शतक लगाने वाले ये पहले भारतीय खिलाड़ी भी बन गए, ठीक है। कहाँ पर लगाया? तो पाकिस्तान की धरती मुल्तान पर इन्होंने तेरह शतक लगाया, इसलिए इनको क्या कहा जाता है? इनको मुल्तान का सुल्तान भी कहा जाता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, क्रिकेट खिलाड़ियों में मध्य हॉलीवुड यानी कि दी मिडिल हॉलीवुड के नाम से कौन प्रसिद्ध हैं? तो दी मिडिल हॉलीवुड कहा जाता है किसके लिए? शेन वॉर्न के लिए। डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। शेन वॉर्न ऑस्ट्रेलिया के पूर्व क्रिकेटर हैं, मूल रूप से कौन है? तो ये बॉलर हैं। इनकी आत्मकथा का नाम पूछा जाता है। इनकी आत्मकथा का नाम क्या है? नो स्पिन, ठीक है, नो स्पिन इनकी आत्मकथा का नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पॉकेट डायनेमो के नाम से किस खिलाड़ी को जाना जाता है? तो लिएंडर पेस के लिए पॉकेट डायनेमो कहा जाता है, ठीक है। लिएंडर पेस भारत के प्रसिद्ध टेनिस खिलाड़ी हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, टेनिस खिलाड़ियों के किस युगल को इंडियन एक्सप्रेस के नाम से जाना जाता है? तो इंडियन एक्सप्रेस किस भारतीय जोड़ी को कहा जाता है? तो दोस्तों लिएंडर पेस और महेश भूपति की जोड़ी को इंडियन एक्सप्रेस के नाम से जाना जाता है, ठीक है, याद रखना। राहुल द्रविड़ को किस उपनाम से जाना जाता है? तो इनको दी वॉल के उपनाम से जाना जाता है, मिस्टर रिलायबल भी इनको कहा जाता है, ठीक है। तो सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, उपर्युक्त दोनों। राहुल द्रविड़ क्रिकेटर हैं और कहाँ से बिलोंग करते हैं? तो मध्य प्रदेश के इंदौर में इनका जन्म हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जंबो किस भारतीय क्रिकेटर को कहा जाता है? तो दोस्तों जंबो कहा जाता है अनिल कुंबले के लिए, ठीक है। अनिल कुंबले क्रिकेटर हैं और बेंगलुरु से बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैसूर एक्सप्रेस के नाम से किसे जाना जाता है? तो मैसूर एक्सप्रेस जो है ये जवागल श्रीनाथ को कहा जाता है, ठीक है। पूर्व भारतीय क्रिकेटर हैं जवाग जवागल श्रीनाथ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वीवीएस के उपनाम से किस भारतीय क्रिकेटर को जाना जाता है? तो वीवीएस यानी कि वेरी वेरी स्पेशल, ये लक्ष्मण सिंह का उपनाम है, ठीक है। कौन है लक्ष्मण सिंह? क्रिकेटर। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, चीकू और दी प्रिंस के उपनाम से किस खिलाड़ी को जाना जाता है? तो विराट कोहली को जाना जाता है, ठीक है, विराट कोहली को। वी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जाट और गब्बर के नाम से किस भारतीय क्रिकेटर को जाना जाता है? तो शिखर धवन को जाना जाता है, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दी टैंक किस भारतीय पहलवान का उपनाम है? तो दी टैंक जो है ये बजरंग पुनिया का उपनाम है। बजरंग पुनिया कौन है? भारतीय पहलवान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रो तोमर का उपनाम क्या है? चंद्रो तोमर, इनका उपनाम है शूटर दादी। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चंद्रो तोमर उत्तर प्रदेश से बिलोंग करती थी और अप्रैल 2021 में कोविड 19 की वजह से इनका निधन हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभिनव बिंद्रा का उपनाम क्या है? तो अभिनव बिंद्रा को आइसमैन के उपनाम से जाना जाता है, ठीक है। अभिनव बिंद्रा आप लोगों को पता होगा, फोटो में देख पर देखकर भी आप समझ गए होंगे कि ये प्रसिद्ध निशानेबाज यानी कि शूटर हैं और उत्तराखंड राज्य से ये बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेडी तेंदुलकर, ये क्वेश्चन अभी पूछा गया था एक एग्जाम में। तो लेडी तेंदुलकर कहा जाता है किसको? मिताली राज के लिए। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस भारतीय क्रिकेटर को हिटमैन के उपनाम से जाना जाता है? तो हिटमैन किसको कहा जाता है? रोहित शर्मा को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस फुटबॉल खिलाड़ी को दी सिक्किमी स्नीपर के उपनाम से जाना जाता है? तो दोस्त दी सिक्किमी स्नीपर के उपनाम से जाना जाता है किसको? बाईचुंग भूटिया के लिए। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। और इनके उपनाम से आप समझ पा रहे होंगे ये किस राज्य से बिलोंग करते हैं, ये सिक्किम राज्य से बिलोंग करते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हॉकी खिलाड़ी संदीप सिंह को किस उपनाम से जाना जाता है? तो संदीप सिंह ये प्रसिद्ध हॉकी खिलाड़ी थे और इनको पिलकर सिंह के उपनाम से जाना जाता है। पिलकर सिंह के उपनाम से इनको जाना जाता है। और कहाँ से बिलोंग करते हैं? हरियाणा के कुरुक्षेत्र से बिलोंग करते हैं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हमने प्रसिद्ध खिलाड़ियों के उपनाम को डिस्कस किया है और सभी क्वेश्चन को बिल्कुल डिटेल में विथ एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ में डिस्कस किया है। इसी प्रकार से यदि आप डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो अभी हमारे पास दो ई बुक हैं, एक General Science की और दूसरी Current Affairs की। वादा करता हूं एक महीने के अंदर, एक महीने तो बहुत ज़्यादा हो जाता है, उससे भी कम समय में स्टेटिक gk की एक बेहतरीन ई बुक आप लोगों के सामने लाई जाएगी, ठीक है। और उसकी प्राइस भी बिल्कुल ना के बराबर होगी, जिस प्रकार से इन ई बुक की प्राइस है बहुत ही कम। अंतिम क्वेश्चन है, इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि निम्न में से किस इस्पात कारखाने की स्थापना द्वितीय पंचवर्षीय योजना के दौरान की गई थी, ठीक है। पंचवर्षीय योजनाओं पर मैं एक डेडिकेटेड वीडियो बना चुका हूं, तो उस वीडियो को भी आप जाकर जरूर देखिए। तो thank you दोस्तों, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। आप लोग टॉपिक कमेंट करके बताइए कि आप लोग किस टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, मस्त रहिए, स्टडी में व्यस्त रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।